जय हिंद स्टूडेंट्स, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का Defence Wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। I hope आप सभी की प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस टॉपिक के बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है State Legislature and Governor. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर यहाँ पर इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए। क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं? देखिए, इस टॉपिक से क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाएंगे, चाहे आप State Legislature की बात करें या Governor की बात करें, दोनों ही टॉपिक से जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो डायरेक्टली पूछे जाते हैं। लाइक आर्टिकल आपसे पूछ लिए जाएंगे या ये पूछ लिया जाएगा कि मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी हो सकती है स्टेट असेंबली की, स्टेट काउंसिल कितने स्टेट्स के अंदर है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और टॉपिक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आसानी से इसे हम करेंगे, बहुत लंबा टॉपिक भी नहीं है, काफ़ी आसान है। अब बात की जाए Governor की, तो Governor से क्वेश्चंस कई बार पूछे गए हैं। स्पेसिफिकली अगर मैं CDS की बात करूं तो CDS के अंदर भी कई बार Governor टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं और टॉपिक से जब ये क्वेश्चन आए हैं तो क्वेश्चन अच्छे खासे आए हैं। That means आपकी एक डीप नॉलेज मांगा है इस टॉपिक के अंदर। तो हम सारे ही पॉइंट्स Governor के कवर करेंगे, Governor के साथ साथ State Legislature को भी समझेंगे। अब किस तरीके से हम पढ़ने वाले हैं, देखिए सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं State Legislature, के बाद हम पढ़ेंगे Governor. दोनों ही टॉपिक ध्यान से सुनिएगा, वो topics are very very important, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोनों ही टॉपिक्स, आपको समझना होगा इस चीज़ को, क्योंकि देखिए इस एग्जामिनेशन के अंदर आपके मार्क्स अगर कम आते हैं तो फिर मेरिट लिस्ट के अंदर आप आएंगे या नहीं आएंगे वो चीज़ तय कर ली जाती है। That's why मैं हमेशा से कहता हूं कि हर टॉपिक को सही से समझो, सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के लिए मत समझो कि सिर्फ मुझे CDS की प्रिपरेशन करनी है। इसके अलावा भी अगर आगे भी आपके कोई प्लान्स होंगे, आप अगर कोई दूसरा एग्जामिनेशन देना चाहते हैं यूपीएससी का ही, तो उसके लिए भी ये सारे टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। अब सवाल ये है कि लेजिस्लेचर का मतलब क्या होता है। देखिए लेजिस्लेचर का जब आप मतलब देखते हैं तो इसका सीधा सीधा मतलब होता है the group of people who make laws for the countries. अब जिस तरीके से यूनियन लेजिस्लेचर के अंदर दो बॉडीज हैं हमारी, लोकसभा और राज्यसभा, उसी तरीके से हर राज्य के अंदर भी State Legislature होता है। देखिए आपने देखा होगा कि राज्यों के अंदर भी कानून बनाने का काम राज्य सरकारें ही करती है, सेंट्रल के अंदर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। तो जिस तरीके से सेंट्रल के अंदर दो हाउसेस है, लोकसभा और राज्यसभा, ये क्या करते हैं, ये कानून बनाते हैं। कोई भी बिल दोनों हाउसेस से पास होता है, पास होने के बाद प्रेसिडेंट के सिग्नेचर के लिए जाता है और प्रेसिडेंट के सिग्नेचर के बाद ही कोई बिल एक्ट बनता है। उसी तरीके से State Legislature के अंदर भी दो हाउसेस होते हैं, हालांकि ये दोनों हाउसेस हर स्टेट में नहीं है, के बारे में हम आगे बात करेंगे। यहाँ पर भी राज्यों के अंदर भी अगर कोई कानून बनाना है तो उसके लिए भी क्या करना होगा, इन दोनों हाउसेस से उस बिल को पास होना होगा और लास्ट में प्रेसिडेंट की जगह Governor के सिग्नेचर होते हैं। Governor जब सिग्नेचर कर देते हैं तो जो बिल है वो एक्ट बन जाता है, कानून बन जाता है। अब देखिए जिस तरीके से सेंटर के अंदर दो हाउसेस थे, लोकसभा और राज्यसभा, उसी तरह State Legislature के अंदर भी दो हाउसेस होते हैं। पहला होता है लेजिस्लेटिव काउंसिल और दूसरा होता है लेजिस्लेटिव असेंबली। पर जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर स्टेट के अंदर ये दोनों हाउसेस नहीं है।
मोस्ट ऑफ द स्टेट्स के अंदर सिर्फ सिंगल हाउस ही है। अगर मैं टोटली बात करूं तो 22 स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर सिंगल हाउस है, जहां पर केवल लेजिस्लेटिव असेंबली है, और सिर्फ और सिर्फ छह राज्य ऐसे हैं जहां पर ये दूसरा हाउस भी है, जहां पर लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। तो एक काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद कर लीजिएगा। एग्जामिनेशंस में कई बार ये पूछा जाता है कि कौन से स्टेट के अंदर या कितने स्टेट्स हैं जहां पर लेजिस्लेटिव काउंसिल है और कितने स्टेट्स हैं जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली। अब देखिए, जिस तरीके से सेंटर में पार्लियामेंट में हमने लोकसभा के बारे में पढ़ा था, सिर्फ उसी तरीके का काम यहां पर हमारी स्टेट के अंदर लेजिस्लेटिव असेंबली करती है। ये कह सकते हैं कि सिमिलर टू लोकसभा होती है। जैसे लोकसभा के अंदर डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, लोग चुनकर डायरेक्टली आते हैं, वैसे ही लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, लोग डायरेक्टली चुनकर आते हैं। अब जिस तरीके से सेंटर में राज्यसभा होती है जहां पर इलेक्शंस इनडायरेक्ट होते हैं और जो सब्जेक्ट टू डिसोल्यूशन नहीं होती है, डिसॉल्व नहीं होती है, अपर हाउस होता है, उसी तरीके से राज्यों के अंदर लेजिस्लेटिव काउंसिल यही काम करती है। तो याद रखिएगा, दोनों पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि State Legislature, राज्यों के अंदर जो हम बात करते हैं कि राज्य विधानसभा की बात कर ली जाए, राज्य विधान परिषद की बात कर ली जाए, ये बाई सिमिलर होते हैं। बाई सिमिलर मतलब या तो दो हाउसेस होंगे, जैसा कि अब हमने देखा है, या तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होगी और साथ ही साथ इनके लेजिस्लेटिव काउंसिल भी यहाँ पर होगा। पर बहुत सारे स्टेट्स के अंदर हमने देखा है 22 स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर केवल और केवल एक ही हाउस है। 22 स्टेट्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही हाउस है और वो है हमारा लेजिस्लेटिव असेंबली, जो कि काम करता है लोकसभा की तरह। अब ये छह राज्य कौन से हैं, इन छह राज्यों के नाम आपसे पूछे जा सकते हैं कि वो छह राज्य कौन से हैं जहां पर दोनों हाउसेस हैं, दैट मींस जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। तो वो छह राज्य हैं, नाम नोट कर लीजिएगा, नाम पूछे गए हैं। आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश। ये छह हाउसेस ऐसे हैं जहां पर, ये छह स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर ये दोनों हाउसेस हैं, दोनों हाउसेस प्रेजेंट हैं यहाँ पर। अब दोनों हाउसेस क्यों हैं? देखिए, दोनों हाउसेस पर्टिकुलरली उन स्टेट्स के अंदर होते हैं जहां की पॉपुलेशन ज्यादा होती है, जहां पर डिमांड होती है कि इन स्टेट्स में दोनों हाउसेस का होना जरूरी है। एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस से भी ये जरूरी हो जाता है और पॉलिटिकल पर्पस से भी ये जरूरी हो जाता है। बट जो इंपॉर्टेंट सिनेरियो होता है वो यहाँ पर पॉपुलेशन का होता है। तो याद रखिएगा, भारत के अंदर सिर्फ छह स्टेट्स ऐसे हैं जहां पर दोनों हाउसेस हैं, जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। तो दोनों पॉइंट्स याद रखिएगा, कई बार ये पूछा गया है। अब सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट हाउस है जो कि लोकसभा की तरह काम करता है, जो कि सबसे मेन हाउस होता है, ज़्यादा पावरफुल होता है। जैसे सेंट्रल के अंदर लोकसभा ज़्यादा पावरफुल है, वैसे स्टेट्स के अंदर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ज़्यादा पावरफुल होती है। इनके पास ज़्यादा पावर होता है। ज़्यादा पावर किस सेंस में होता है? कानून बनाने को लेकर होता है। इसके अलावा डिसीजन मेकिंग के अंदर भी इनका पावर ज़्यादा होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जो लोग चुनकर आते हैं वो डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं। आप और हम वोट देते हैं और वोट देने के बाद डायरेक्टली वो लोग चुन के इन सभाओं के अंदर आते हैं और देश के लिए या राज्य के लिए, देश के लिए तो बात नहीं करेंगे, राज्य के लिए कानून बनाते हैं। अब सबसे पहले हम बात करेंगे it is the real centre of power in a state. किसी भी राज्य के अंदर जो रियल सेंटर ऑफ पावर होता है, रियल सेंटर ऑफ पावर का क्या मतलब होता है? जिस तरीके से सेंटर के अंदर केंद्र सरकार में लोकसभा ज्यादा पावरफुल है, वही रियल सेंटर ऑफ पावर है। आप देखते हैं कि लोकसभा के अंदर ही कानून बनाए जाते हैं, ज्यादा पावर लोकसभा के पास होता है, ज्यादातर जो बिल्स है वो लोकसभा के अंदर ही प्रेजेंट किए जाते हैं। उसी तरीके से राज्यों के अंदर भी जो हमारे लेजिस्लेटिव असेंबली होती है वो ज्यादा पावरफुल होती है। ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा। It is similar to the Lok Sabha in the centre. Article 168 से आर्टिकल 212 तक State Legislature की बात की गई है, जैसा कि मैंने आपको बताया। अब इसकी जो स्ट्रेंथ है वो कितनी हो सकती है? जैसे लोकसभा के अंदर हमने स्ट्रेंथ देखा था कि मैक्सिमम इतनी हो सकती है, उसी तरीके से याद रखिएगा अलग अलग राज्यों के अंदर अलग अलग राज्यों की जो स्टेट असेंबलीज हैं उनकी स्ट्रेंथ अलग अलग है। इनकी स्ट्रेंथ बेस्ड किस पे होती है? बेस्ड होती है पॉपुलेशन के ऊपर। जिस तरीके से लोकसभा की स्ट्रेंथ भी बेस्ड थी, उसी तरीके से यहाँ पर भी जो स्ट्रेंथ होती है उस स्टेट की, उस राज्य की पॉपुलेशन के ऊपर बेस्ड होती है। अब यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनता है, कई बार ये क्वेश्चन बना भी है कि मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी हो सकती है। मैक्सिमम याद रखिएगा, मैक्सिमम स्ट्रेंथ हो सकती है लेजिस्लेटिव असेंबली की 500। नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम स्ट्रेंथ किसी भी लेजिस्लेटिव असेंबली की हो सकती है 500। और अगर हम मिनिमम स्ट्रेंथ की बात करें कि कम से कम कितनी हो सकती है, तो कम से कम स्ट्रेंथ यहां पर हो सकती है किसी भी स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली की 60। कम से कम कितनी है? 60 है। ज्यादा से ज्यादा कितनी हो सकती है? 500 हो सकती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर एक क्वेश्चन पूछा भी गया है कि maximum strength state legislative assembly की कितनी हो सकती है और मिनिमम स्ट्रेंथ कितनी हो सकती है लेजिस्लेटिव असेंबली की, तो दोनों याद रखिएगा। अब क्या ये जरूरी है कि 60 से कम किसी भी राज्य की असेंबली की स्ट्रेंथ होगी ही नहीं? तो ऐसा नहीं है, कई सारे एक्सेप्शंस हैं। जैसे गोवा की हम बात करें, मिजोरम की बात करें, यहाँ की पॉपुलेशन काफ़ी कम है, तो जिनकी पॉपुलेशन कम है, स्पेसिफिकली नॉर्थ ईस्ट के अंदर आप स्टेट्स को देखेंगे, वहाँ की जब असेंबलीज को आप देखेंगे तो वहाँ पर उनकी जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी कम है। दैट्स वाई 60 से भी कम स्ट्रेंथ है वहाँ पर। बट आप अगर देखेंगे कि स्पेशल अगर उन स्टेट्स के बारे में बात ना की जाए, उन एक्सेप्शंस को छोड़ दिया जाए, तो संविधान के हिसाब से जो मिनिमम स्ट्रेंथ है वो कितनी हो सकती है? वो हो सकती है मिनिमम 60 और मैक्सिमम 500, याद रखिएगा। आगे हम बात करेंगे कि जिस तरीके से हमने देखा था कि लोकसभा के अंदर दो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता था। इन्हें नॉमिनेट कौन कर रहे थे? हमारे देश के राष्ट्रपति कर रहे थे।
एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स या अगर उनका रिप्रेजेंटेशन ठीक तरीके से ना हो रहा हो तो उन्हें नॉमिनेट किया जाता था। हालांकि हंड्रेड एंड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के बाद उनका जो रिप्रेजेंटेशन था उसे हटा दिया गया, उनके रिजर्वेशन को नहीं बढ़ाया गया, बट स्टिल उससे पहले तक ही किया जा रहा था। उसी तरीके से राज्यों के अंदर भी, जी हाँ, राज्यों के अंदर भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी एक एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर को नॉमिनेट किया जाता है। याद रखिएगा कितने मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है, वन एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर को नॉमिनेट किया जाता है। अब इन्हें नॉमिनेट कौन करता है? देखिए, जिस तरीके से सेंटर में राष्ट्रपति नॉमिनेट कर रहे थे उसी तरीके से स्टेट में नॉमिनेट करते हैं राज्यों के Governor. तो Governor के पास से पावर होता है कि नॉमिनेट करते हैं एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के एक मेंबर को अगर उनका रिप्रेजेंटेशन प्रॉपरली नहीं हो रहा है। अब देखिए, हुआ ये था कि नाइन्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2009 के थ्रू इनका जो रिजर्वेशन था, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के मेंबर्स का रिजर्वेशन और एस टी एस सी जो रिजर्वेशन था उसे 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया था, 2020 तक कर दिया गया था। और उसके बाद हंड्रेड एंड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 2019 के अंदर आया था, उसमें एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के रिजर्वेशन को नहीं बढ़ाया है। देखिए, रिजर्वेशन जो है वो दस दस साल के लिए बढ़ा दिया जाता है, बट अभी जो अमेंडमेंट हुआ है उसमें एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के रिजर्वेशन को नहीं बढ़ाया है, इसलिए अभी इनकी जो सीट्स होती है वो टोटली वेकेंट होती है, याद रखिएगा। इसके बाद यहाँ जो इलेक्शंस होते हैं, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं, जिस तरीके से हमारी लोकसभा के अंदर होते हैं। लोकसभा में जिस तरीके से लोग डायरेक्टली वोट देते हैं, जिनको चुनना होता है उन्हें डायरेक्टली वोट दिया जाता है और वोट देकर उन्हें चुन लिया जाता है, उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी जो इलेक्शंस होते हैं वो डायरेक्टली होते हैं। याद रखिएगा, डायरेक्टली इलेक्शंस होते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर। आप सभी ने वोट दिया होगा, जैसे कि आप जानते हैं एमएलए, एमएलए कौन होता है? Member of legislative assembly. MP का क्या मतलब होता है? Member of parliament. तो याद रखिए जो एमएलए का चुनाव होता है वो दरअसल स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए ही होता है। नोट डाउन कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। ओके, अब इलेक्शंस कैसे होते हैं? डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। 18 साल या 18 साल से ज्यादा का कोई भी व्यक्ति है उसमें पार्टिसिपेट कर सकता है, वोट दे सकता है, और वोट देने के बाद आप देखते हैं कि कोई ना कोई पार्टी जीतती है और उस पार्टी की सरकार बनती है। जैसे कि लोकसभा के अंदर हो रहा था कि जिस पार्टी की भी मेजॉरिटी होती है उस पार्टी की सरकार बन जाती है। उसी तरीके से राज्यों के अंदर भी वोटिंग होती है और जिस पार्टी की सरकार बनना वाली होती है उस पार्टी के पास मेजॉरिटी यहाँ पर होती है। अगले आगे हम बात करें कि ये टेम्पररी हाउस होता है राज्यों का लोकसभा की तरह ही। इसकी भी जो पीरियड होता है वो कितना होता है? पाँच साल हो सकता है, पाँच साल इसका ड्यूरेशन होता है। पाँच साल हो सकता है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज जरूरी नहीं है कि पाँच साल पूरा ही कर ले, हो सकता है कि मेजॉरिटी लूज कर दे और बीच में ही ये जो हाउस है वो डिसॉल्व हो जाए। ऐसा हुआ है, कहाँ हुआ है? महाराष्ट्र में भी हुआ था, इसके पहले मध्य प्रदेश के अंदर भी यही चीज हुई है। तो ये सब्जेक्टेड टू डिसोल्यूशन होता है। ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन कितने साल में होगा? पांच साल के अंदर। कि पांच साल अगर मेजॉरिटी इंजॉय कर रहा है या मेजॉरिटी है पॉलिटिकल पार्टी के पास तो फिर वो पांच साल तक सरकार चलाएगी, फिर वो एंजॉय करेगी गवर्नमेंट को। बट अगर मेजॉरिटी लूज कर दी, मेजॉरिटी नहीं है, जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है वो नहीं चाहते कि वो इस पार्टी में रहें, वो पार्टी के काम से खुश नहीं है, तो फिर वो क्या करेंगे, अपना सपोर्ट किसी दूसरी पार्टी को दे देते हैं, जो कि हुआ है कई राज्यों के अंदर। तो याद रखिएगा कि ये सब्जेक्टिव डिसोल्यूशन होता है। ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन कितने साल का होता है, पांच साल का होता है, बट उससे पहले भी डिसॉल्व हो जाती है। किस कंडीशन में हो जाती है मैं बता चुका हूं। अगर क्या नहीं है, मेजोरिटी नहीं। याद रखना सारा खेल मेजोरिटी का होता है। जब तक मेजोरिटी है पार्लियामेंट के अंदर, चाहे फिर वो स्टेट की बात करूं या मैं सेंट्रल की बात करूं, जब तक मेजोरिटी है तब तक ही सरकार रहेगी। मेजोरिटी जैसे ही माइनॉरिटी में आई सरकार हट जाती है। ये सिंपल सा रूल है, इसे याद रखना। इसके बाद अगर हम बात करें कि जो ड्यूरेशन है वो एक साल के लिए बढ़ा दिया जा सकता है ड्यूरिंग द इमरजेंसी. इमरजेंसी के टाइम पे ड्यूरेशन मैक्सिमम एक साल तक बढ़ा दिया जाता है। मैक्सिमम तो नहीं बोलूंगा मैं, अभी हम बात करें तो एक साल तक बढ़ा दिया जाता है ड्यूरेशन। और ये याद रखिएगा कि इमरजेंसी खत्म होने के बाद ये फिर छः महीने से ज़्यादा नहीं रह सकता है। तो ये पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाता है। जब हम लोकसभा के बारे में पढ़ रहे थे तब भी मैंने आपको बताया था, और जब हम इमरजेंसी पढ़ेंगे आने वाले लेक्चर्स के अंदर तो इस पॉइंट को और डिटेल में मैं आपको समझा दूंगा ताकि आपकी क्लियरिटी काफ़ी अच्छी हो जाए। आगे बात करते हैं reservations of seats for S Ts and S C. Population के बेसिस पे ऊपर हर राज्य में एस टी एस सी की जितनी पॉपुलेशन है उन पॉपुलेशन के आधार पर सीट्स का रिजर्वेशन किया जाता है। हर राज्य में अलग अलग है, ये जानना ज़रूरी नहीं है आपको, और एग्जाम में पूछा भी नहीं जाएगा कि किस स्टेट में कितनी सीट्स हैं एस सी की और कितनी एस टी की। एक चीज़ याद रखिएगा सिर्फ और सिर्फ कि एस टी और एस सी का रिजर्वेशन दिया गया है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, बहुत बार पूछा गया है वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर इस चीज़ को पूछा गया है, तो ये नोट कर लीजिएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के बारे में। चलिए आगे जानते हैं। आगे बात की जाए कि क्या क्वालिफिकेशन होती है अगर कोई व्यक्ति एमएलए बनना चाहता है, अगर कोई व्यक्ति विधायक बनना चाहता है, विधानसभा ज्वाइन करना चाहता है, तो क्या क्वालिफिकेशंस होती है। देखिए क्वालिफिकेशंस के अंदर एजुकेशन को नहीं लिया जाता है, मैंने पहले भी बता दिया है। एजुकेशन को ना लेने का एक रीज़न ये भी है कि हो सकता है कि कोई व्यक्ति अच्छी तरीके से शिक्षित नहीं है, पर वो लोगों के दुख को, लोगों के दर्द को समझता है, उसे ग्राउंड रियलिटी पता है, इसीलिए यहाँ पर एजुकेशन को नहीं रखा गया है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत पढ़े लिखे हैं बट उनको समझ नहीं होती है कि ग्राउंड पे रहने वाला पर्सन क्या फील कर रहा है, उसकी तकलीफ क्या है, उसकी समस्या क्या है। दैट्स वाई हमारे देश के संविधान में स्पेसिफिकली अगर हम इलेक्शंस की बात करें या हमारी पार्लियामेंट की बात करें तो किसी भी मेंबर की एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस को नहीं ध्यान में रखा जाता है। हाँ, एज को यहाँ पर देखा जाता है, कुछ दूसरे सिनेरियोज को देखा जाता है, बट एजुकेशन क्वालिफिकेशन को यहाँ पर ध्यान में नहीं रखा जाता है। तो देखिए सबसे पहला पॉइंट तो ये हो जाता है, he should be an Indian citizen, उसे भारत का नागरिक होना जरूरी, ऑब्वियसली चीज़ है।
जो भी व्यक्ति भारत के अंदर अगर किसी राज्य के अंदर एमएलए बनना चाहता है, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली बनना चाहता है किसी भी राज्य के अंदर, तो ऑब्वियसली भारत का नागरिक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा अगर हम एज की बात करें तो एज वही है 25 ईयर्स और अबव, 25 साल या उससे ज़्यादा की उम्र उस व्यक्ति की होनी चाहिए। अगर 25 साल या उससे ज़्यादा की उम्र है तो वो व्यक्ति एमएलए का चुनाव लड़ सकता है, इलेक्शंस लड़ सकता है स्टेट असेंबलीज के अंदर। इसके बाद must be a member of ST और SC community if he consent from a seat reserve to them. Obviously अगर वो किसी ऐसी सीट से चुनाव लड़ना चाहता है जो कि एसटी एससी क्लास के लिए ऑलरेडी रिजर्व है तो उसे उस कम्युनिटी का मेंबर होना जरूरी है। फिर दूसरी कम्युनिटी का कोई पर्सन उस सीट से चुनाव नहीं लड़ सकता है। ये पॉइंट याद रखिएगा। देखिए एक पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है जो आपके समझने के लिए भी बहुत ज़रूरी है। रीजनल बेसिस पर धर्म के आधार पर सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं किया गया है, ना ही धर्म के आधार पर रिजर्वेशन दिया जाता है। ठीक, एस टी एस सी यहाँ पर कास्ट के आधार पर दिया गया है, बट धर्म के आधार पर, रिलीजन के आधार पर नहीं दिया जाता है। इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद जो भी मेंबर्स एमएलए चुन लिए जाते हैं तो शपथ कौन दिलाता है? उनको शपथ दिलाते हैं Governor. Governor उन्हें अपने पद की शपथ दिलाते हैं। देखिए जिस तरीके से काउंसिल ऑफ सेंटर में हमने देखा था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है, उसी तरीके से स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स भी होती है। सेंटर के अंदर जैसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड कौन होते हैं? हमारे देश के प्रधानमंत्री होते हैं। उसी तरीके से स्टेट के अंदर स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं? वो मुख्यमंत्री होते हैं। याद रखिएगा जिस तरीके से सेंटर में प्रधानमंत्री रियल हेड हैं, उसी तरीके से स्टेट के अंदर जो राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं, जो चीफ मिनिस्टर होते हैं, वो रियल हेड होते हैं। क्यों होते हैं? और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड वही। पॉइंट आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट चीजें। देखिए अगर आपने लोकसभा बहुत अच्छे से पढ़ा है ना, लोकसभा राज्यसभा आपने पढ़ा है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, तो फिर आपको इन पॉइंट्स को समझने में कोई मुश्किल नहीं होगी। फिर ये पॉइंट समझना काफी आसान हो जाते हैं बिकॉज सिमिलर ही हैं दोनों चीजें। लोकसभा किस तरीके की है? स्टेट असेंबली की तरह है, और राज्यसभा की बात की जाए तो लेजिस्लेटिव काउंसिल की तरह है। चलिए लास्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं, speaker and deputy speaker of legislative assembly. जिस तरीके से लोकसभा के अंदर प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होते थे, स्पीकर होते थे, डिप्टी स्पीकर होते थे, उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं। यहाँ पर भी स्पीकर होते हैं, डिप्टी स्पीकर होते हैं। ऑब्वियसली चुनाव किया जाता है, ये दोनों इलेक्टेड होते हैं। जिस तरीके से लोकसभा स्पीकर के चुनाव होते हैं उसी तरीके से इनके भी चुनाव होते हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी एक स्पीकर आपको मिलेंगे और एक डिप्टी स्पीकर होते हैं जो कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं, जो चेक करते हैं कि जो कार्रवाई है वो सही तरीके से चल रही है या नहीं चल रही है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Next we have state legislative council. State legislative council ठीक उसी तरीके से काम करती है जैसे कि सेंट्रल में राज्यसभा करती है। जब भी राज्यसभा का नाम आता है तो आपको दो पॉइंट्स आपके माइंड में आ जाना चाहिए। सबसे पहला और सबसे important point, it is not subjected to dissolution, ये डिसॉल्व नहीं, ये परमानेंट हाउस होता है। उसी तरीके से राज्यों के अंदर भी जो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है वो परमानेंट हाउस होता है।
It is not subjected to dissolution, ये डिसॉल्व नहीं होता है। डिसॉल्व क्यों नहीं होता है? कई बच्चों ने मुझसे पूछा है कि सर ये हाउसेस डिसॉल्व क्यों नहीं होते हैं, राज्यसभा क्यों डिसॉल्व नहीं होता है या स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल क्यों डिसॉल्व नहीं होता है? बिकॉज अगर यहाँ पर भी लोगों को डायरेक्टली हम लोग ही चुन के लाएं तो वो काफ़ी बेटर होगा। और इसे डिसॉल्व क्यों नहीं किया जाता? देखिए इसका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी स्ट्रॉन्ग रीज़न है। राज्यसभा को कहा जाता है house of elders. House of elders कहने का एक रीज़न है कि यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं काफ़ी एक्सपीरियंस्ड होते हैं पॉलिटिक्स के अंदर। दैट्स वाई उनके एक्सपीरियंस का यूज़ किया जाता है कि जब भी कोई बिल राज्यसभा में जाता है तो उनका ओपिनियन काफ़ी मैटर रखता है। ओपिनियन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हर पॉलिटिकल पार्टी से यहाँ पर लोग होते हैं जो कि बहुत एक्सपीरियंस्ड होते हैं, जिन्हें काफ़ी लंबा अनुभव होता है और उनके एक्सपीरियंस का एक पॉजिटिव यूज़ किया जाता है ताकि उनका एक्सपीरियंस देश के काम आ सके। दैट्स वाई इन हाउसेस को डिसॉल्व नहीं किया जाता है। और दूसरा रीजन ये भी कि नए लोगों को मौका मिलता रहे पॉलिटिक्स के अंदर। अगर सिर्फ पुराने नेता ही आगे आते जाएंगे तो नए लोगों को मौका कैसे मिलेगा? और हम पुराने नेताओं को, उनके एक्सपीरियंस को हम छोड़ भी नहीं सकते, उनके एक्सपीरियंस का यूज़ करना भी बहुत ज़रूरी है। और इसीलिए राज्यसभा भी नॉट सब्जेक्ट टू डिसोल्यूशन होती है। और इसी तरीके से हमारी जो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है वो भी सब्जेक्टेड टू डिसोल्यूशन नहीं है, वो डिसॉल्व नहीं होती है। It is the permanent house. दूसरा पॉइंट, भारत के अंदर सिर्फ छह राज्य ऐसे हैं, ध्यान से सुनिएगा, भारत के अंदर सिर्फ छह राज्य ऐसे हैं जहां पर दोनों हाउसेस प्रेजेंट है, मतलब जहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली है भी है और लेजिस्लेटिव काउंसिल भी है। ये छह राज्य कौन से हैं, इनके नाम मैं आपको बता चुका हूं। किन राज्यों के अंदर ही होता है इसका रीजन भी मैंने आपको बता दिया कि मेजरली जो रीजन होता है वो होता है पॉपुलेशन, दूसरा रीजन होता है पॉलिटिकल विल, कि वहां के पॉलिटिशियंस क्या चाह रहे हैं, तीसरा विल होता है कि वहां की जनता के हिसाब से क्या सही है, क्या जनता की मांग है कि वहां पर दोनों हाउसेस होने चाहिए। जैसे कि मध्य प्रदेश के अंदर भी दोनों हाउसेस बनाने के लिए प्रावधान दे दिया गया है, सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के अंदर इसकी बात की गई है, बट स्टिल अभी तक इस पे बनाया नहीं गया है। उसके पीछे भी एक रीजन है, कभी आगे हम क्लासेस के अंदर इस बारे में डिटेल में बात करेंगे। अभी हमारे टॉपिक के ऊपर आ जाते हैं। अब जिस तरीके से लोकसभा के अंदर हमने देखा था कि लोकसभा सिमिलर टू किसके थी, state assembly similar to the Lok Sabha थी, वहां पर जो आयु थी चुनाव लड़ने के लिए वो कितनी थी, 25 साल थी। उसी तरीके से जो कि राज्यसभा की एज होती है राज्यसभा ज्वाइन करने की वो होती है 30 साल। उसी तरीके से लेजिस्लेटिव काउंसिल को ज्वाइन करने के लिए भी जो उम्र होती है वो होना चाहिए मिनिमम 30 ईयर्स। काफी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं जो डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके बाद सेम जिस तरीके से इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है राज्यसभा के अंदर, उसी तरीके से स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर भी इनडायरेक्ट इलेक्शन ही करवाए जाते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, याद रखना है आपको। अब स्ट्रेंथ की बात की जाए कि यहाँ पर भी क्या कोई स्ट्रेंथ का प्रावधान है, मिनिमम स्ट्रेंथ का कोई प्रावधान है या मैक्सिमम स्ट्रेंथ का कोई प्रावधान है, तो जी हाँ, यहाँ पर भी मिनिमम और मैक्सिमम स्ट्रेंथ का प्रावधान है। जो मिनिमम स्ट्रेंथ होनी चाहिए, सबसे पहले मिनिमम की बात करते हैं। Minimum strength state legislative council की हो सकती है मिनिमम 40, याद रखिएगा मिनिमम स्ट्रेंथ होनी चाहिए 40। और अगर मैक्सिमम स्ट्रेंथ की बात की जाए तो वो होनी चाहिए 1/3 of the total strength of the legislative assembly.
उस राज्य की लेजिस्लेटिव असेंबली की जितनी भी स्ट्रेंथ है उसका वन थर्ड होना चाहिए। चलिए इसे मैं एग्जाम्पल के थ्रू समझा देता हूं। मान लीजिए कोई स्टेट है, किसी स्टेट की स्टेट असेंबली के अंदर जो टोटल सीट्स है वो है 300। अब यहां पर स्टेट की जो लेजिस्लेटिव काउंसिल होगी उसकी मैक्सिमम नंबर ऑफ सीट्स कितनी हो सकती है, one third of the legislative assembly. अब यहाँ की लेजिस्लेटिव असेंबली की कितनी सीट्स थी, 303, तो 300 का अगर हम वन थर्ड करेंगे तो डायरेक्टली यहाँ पर कितना हो जाएगा, 100 जाएगा। तो यहाँ पर मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 100 हो सकती है। अब देखिए यहाँ पर ये पॉइंट इसलिए लिखा गया है, वन थर्ड इसलिए लिखा गया है बिकॉज हर राज्य के अंदर जो स्टेट असेंबली है उसकी नंबर अलग अलग है। मैक्सिमम कितनी हो सकती है, मैक्सिमम 500 हो सकती है असेंबली के अंदर, वो बता दिया मैंने। बट यहाँ पर हमको ये याद रखना होगा कि हर राज्य में 500 नहीं है, 500 से कम ही होती है। तो इसलिए यहाँ पर दिए देकर रखा है कि जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ हो सकती है वो कितनी हो सकती है, वन थर्ड। ध्यान से सुनिएगा, one third of the legislative assembly of the state. राज्यों के अंदर जो विधानसभा है उसका वन थर्ड हो सकती है विधान परिषद की सीट्स। के बाद हम दूसरे पॉइंट की बात करें, मिनिमम हमने बात कर ली, इनडायरेक्ट इलेक्शंस की बात कर ली है। ये एक परमानेंट हाउस होता है, it's not subject to dissolution. और किसी भी व्यक्ति को अगर यहाँ पर आना है तो उसकी उम्र कम से कम तीस साल होनी चाहिए। देखिए अब थोड़ा सा हमें स्टेट असेंबली के अंदर इलेक्शंस के ऊपर भी गौर कर लेना चाहिए कि स्टेट असेंबली में इलेक्शन कैसे होता है। सेम क्राइटेरिया है लोकसभा वाला। लोकसभा में जिस तरीके से डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, डायरेक्ट इलेक्शन किस तरीके से होते हैं कि मान लीजिए हंड्रेड सीट्स हैं, हंड्रेड सीट्स के लिए चुनाव हो रहे हैं। जो उस स्टेट के लोग हैं, जो पॉपुलेशन है, जो लोग हैं, पीपल हैं, वो लोग डायरेक्टली जाते हैं और डायरेक्टली अपने अपने एरिया से जो भी मेंबर्स खड़े हुए हैं उनके लिए डायरेक्टली क्या डालते हैं, वोट डालते हैं। और जितने भी लोग जीत जाते हैं वो सारे के सारे फिर विधानसभा के अंदर बैठते हैं और विधानसभा में बैठने के बाद वो देश के लिए कानून बनाते हैं। सारी चीज़ें वहीं कर, देश के लिए नहीं राज्यों के लिए कानून बनाते हैं, बिकॉज स्टेट की हम बात कर रहे हैं, राज्यों के लिए कानून बनाने का काम वही करते हैं। तो इस तरीके से इलेक्शन होते हैं किसके, स्टेट असेंबली के। याद रखिएगा डायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। और इसमें भी सेम वही चीज़ होती है कि जो भी मेजॉरिटी पार्टी होती है, जिस पार्टी के पास सबसे ज़्यादा सीट्स हैं, मान लीजिए हंड्रेड टोटल सीट्स थी, एक पार्टी की थर्टी सीट्स है, दूसरी की सेवेंटी सीट्स है, तो जो मुख्यमंत्री बनेंगे वो किस पार्टी से बनेंगे, जिस पार्टी के पास मेजॉरिटी है, जिस पार्टी के पास सबसे ज़्यादा सीट्स। याद रखिएगा चाहे स्टेट हो या सेंटर हो, ये मैं बात हमेशा बोलता हूं, फिर से बता रहा हूं, जिसके पास मेजॉरिटी है वही पावर एंजॉय करता है, जिसके पास मेजॉरिटी नहीं है वो पावर एंजॉय नहीं करेगा। और ये मेजॉरिटी ऐसा नहीं कि सिर्फ एक बार सीट जीत ली है, पूरे पांच साल तक ये मेजॉरिटी बनी रहनी चाहिए। अगर पांच साल के अंदर ये मेजॉरिटी बनी नहीं रही या सपोर्ट कम कर दिया तो फिर कौन सा मोशन लाया जा सकता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन, जिसके बारे में डिटेल में मैंने आपको बताया। तो याद रखिएगा राज्यों के अंदर भी ला सकते हैं उसको और सेंट्रल के अंदर तो लाते ही हैं, कई बार लाया गया है। सबसे ज्यादा बार इंदिरा गांधी जी के अगेंस्ट प्रेजेंट किया गया था। ये पॉइंट भी नोट कर लीजिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। अगला जो पॉइंट है, अभी मेंबर्स कहाँ से चुने जाते हैं, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर मेंबर्स का चुनाव कैसे होता है, कैसे उन्हें चुना जाता है, ये जो प्रोसेस है कि देखने में काफ़ी डिफिकल्ट लगता है कि अच्छा यहाँ से इतने मेंबर्स को चुना जाता है, वन बाय थर्ड यहाँ से चुने जाते हैं, Governor कितने नॉमिनेट करते हैं, बट जो क्वेश्चन बनकर आता है वेरियस एग्जामिनेशन के अंदर वो यहीं से बनकर आता है। अब इसमें आपको बहुत ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ती, नॉर्मली आप थोड़ा सा भी पढ़ते हैं, थोड़ा सा भी चीज़ों को ध्यान रखेंगे तो इस तरह के क्वेश्चंस का आंसर दे सकते हैं। देखिए हम समझते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें। पांच डिफरेंट डिफरेंट एरिया से मेंबर्स को चुना जाता है, पांच अलग अलग जो क्राइटेरियाज तो नहीं बोलूंगा मैं, पांच डिफरेंट डिफरेंट एरियाज से डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूंसीज से मेंबर्स को चुना जाता है। और ये जो मेंबर्स को चुनने की प्रक्रिया होती है वो सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम के थ्रू होती है। जी हाँ, ये वही सिस्टम है जिसके थ्रू राज्यसभा के मेंबर्स का चुनाव किया जाता है, प्रेसिडेंट का भी चुनाव इसी तरीके से किया जाता है। जब प्रेसिडेंट का लेक्चर हम पढ़ेंगे तो काफ़ी डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि वोटिंग सिस्टम होता क्या है, कैसे सिस्टम काम करता है, अब कहाँ से मेंबर्स को चुना जाता है, कैसे कैसे चुना जाता है। तो सबसे पहले याद रखिएगा वन बाय थर्ड मेंबर्स जो होते हैं वो किसके द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं, इलेक्ट किए जाते हैं लोकल अथॉरिटीज के द्वारा, जैसे कि ग्राम पंचायत, म्युनिसिपालिटीज, ब्लॉक परिषद एक्सेट्रा, इनके द्वारा वन बाय थर्ड मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है। कैसे इलेक्ट किया जाता है? सिंगल ट्रांसफरेबल वोटिंग सिस्टम के थ्रू इलेक्ट किया जाता है। याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कितने मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है, वन बाय थर्ड मेंबर्स को। इसके अलावा वन बाय थर्ड मेंबर्स को इलेक्ट करते हैं यहाँ पर एमएलएस। एमएलएस मतलब member of legislative assemblies. One by third members को इलेक्ट करने का काम यही करते हैं। आगे बात करते हैं नेक्स्ट, वन बाय ट्वेल्व जो मेंबर्स होते हैं उन्हें टीचर्स इलेक्ट करते हैं। टीचर्स जो हैं वो कहाँ के होते हैं, सेकेंडरी स्कूल्स, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज के टीचर्स होते हैं। तो वन बाय ट्वेल्थ जो मेंबर्स होते हैं उन्हें उसी राज्यों के जो टीचर्स होते हैं, बट याद रखिएगा टीचर जो है वो सेकेंडरी स्कूल्स, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज के होते हैं, वो इलेक्ट करते हैं उसी राज्य के, किसी दूसरे राज्य के नहीं ऑब्वियसली। इसके बाद वन बाय ट्वेल्थ जो मेंबर्स होते हैं उन्हें उसी राज्य के ग्रेजुएट्स द्वारा इलेक्ट किया जाता है। और इसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जिस पर अक्सर क्वेश्चन बनता है और अगर यहां से क्वेश्चन पूछा गया तो इसी से बनेगा। ये होता है कि जो वन बाय सिक्स मेंबर्स होते हैं, वन बाय सिक्स मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है इसके द्वारा, Governor के द्वारा, कि one by six are nominated by the government from person having the experience और knowledge in the fields of science, art, literature, social service और कोऑपरेटिव मूवमेंट्स। आपको याद होगा ये सेम फील्ड्स वही हैं जो कि राज्यसभा के अंदर भी दी गई थी। राज्यसभा के अंदर 12 मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता था, किसके द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा। वहां पर राष्ट्रपति कर रहे थे, यहाँ पर नंबर चेंज हो गए, यहाँ पर आ गया है वन बाय सिक्स, ठीक है, वन बाय सिक्स मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाता है उस राज्य के Governor के द्वारा। और ये जो मेंबर्स होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज से होते हैं। जैसे हम साइंस की बात कर लें, लिटरेचर की बात करें, सोशल सर्विस की बात करें, कोऑपरेटिव मूवमेंट्स की बात करें, यहाँ से ये सारे मेंबर्स होते हैं। तो इन इन एरिया से इन मेंबर्स को चुना जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर। आगे हम बात करें कि इनका ड्यूरेशन क्या होता है। देखिए सेम चीज है, उसी तरीके से काम करता है जैसे कि हमारा राज्यसभा करता है। राज्यसभा के अंदर हमने देखा था कि वन बाय थर्ड मेंबर्स हर दो साल बाद रिटायर्ड हो जाते हैं और उनकी जगह जो है वो न्यू मेंबर्स ले लेते हैं। और इस तरीके से जो ड्यूरेशन होता है एक मेंबर का वो कितना होता है, छः साल का हो जाता है, सिक्स इयर्स का हो जाता है। सेम चीज़ यहाँ पर भी होती है, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर भी होती है कि वन बाय थर्ड मेंबर्स जो हैं वो हर दो साल के बाद रिटायर्ड हो जाते हैं और दो साल के बाद वापस से इलेक्शंस होते हैं, नए मेंबर्स को अपॉइंट कर लिया जाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और एक पर्सन का जो टेन्योर होता है वो कितना हो जाता है, छः साल का हो जाता है। And they are eligible for the reappointment, वापस से इन्हें रीअपॉइंट किया जा सकता है, रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल होते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स है, याद रखिएगा। सेम राज्यसभा की तरह ही इनका काम है। अब देखिए यहाँ पर भी बिल का प्रोसेस वही होता है। स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल की मैं बात करूंगा, बिल जो है यहाँ पर भी आते हैं। जिस तरीके से लोकसभा राज्यसभा दोनों से किसी बिल को पास होना पड़ता है, उसी तरीके से State Legislature के अंदर अगर कोई बिल है वो बिल को दोनों हाउसेस से पास होना ज़रूरी होता है। मान लीजिए कोई बिल है, सबसे पहले वो लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर आता है, लेजिस्लेटिव असेंबली के बाद वो चला जाता है लेजिस्लेटिव काउंसिल में, यहाँ से वो पास हो गया, यहाँ से भी पास हो जाता है, उसके बाद वो जाता है Governor के सिग्नेचर के लिए। Governor जैसे ही उस पर सिग्नेचर कर देते हैं वो बिल क्या बन जाता है, वो बिल बन जाता है एक्ट, और पूरे राज्य के ऊपर वो लागू हो जाता है। आपको कुछ याद आ रहा होगा सेवन शेड्यूल, यहाँ पर जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स है मैं तीन लिस्ट दे के रखी है, कौन सी, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। तो राज्य सरकारें स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट के ऊपर क्या बना सकती है, कानून बना सकती है। छोटी सी पॉइंट से आपको याद रखना है, काफी डिटेल में ऑलरेडी मैं आपको समझा चुका हूं। तो ये कुछ पॉइंट्स थे इसके बारे में आप समझिएगा, और वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर ये चीज़ें पूछी भी गई हैं, इसीलिए इन्हें जानना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या पॉइंट है के बारे में हम देखते हैं। अब एक नया टॉपिक हमारा स्टार्ट हो रहा है, द टॉपिक इज Governor, राज्यपाल। Governor एक ऐसा टॉपिक है जिसको लेकर कई बार कई बार वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आप देखिए हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि पहली महिला Governor कौन थी, कई बार ये पूछ लिया जाता है कि अगर किसी स्पेसिफिक स्टेट का एग्जामिनेशन है तो स्टेट में पूछा जाता है कि अभी करंटली Governor कौन है। CDS एग्जामिनेशन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर वो आपसे सीधा सीधा कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चंस पूछेंगे। आपसे एलिजिबिलिटी पूछ सकते हैं, पूछ सकते हैं कि उन्हें अपॉइंट कौन करता है, ओथ दिलवाती जाती है या नहीं दिलवाई जाती है, तो इस तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात की जाए कि Governor होता क्या है। अगर मैं सीधा सीधा संवैधानिक भाषा में बात करूं या कॉन्स्टिट्यूशन लैंग्वेज में बात करूं तो सीधा सीधा इसका आंसर ये होता है कि governor is the constitutional head of the state. किसी भी राज्य के संवैधानिक हेड, ध्यान से सुनिएगा, संवैधानिक हेड, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कौन होते हैं? वहां के Governor होते हैं। ये कुछ उसी तरीके से हैं जिस तरीके से हमारे पूरे देश के कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कौन है, वो होते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति। उसी तरीके से किसी भी राज्य के अंदर Governor की स्थिति को आप एक तरीके से कंपेयर कर सकते हैं पूरे देश में राष्ट्रपति की स्थिति की तरह। बट इसमें कुछ चेंजेस भी हैं, पावर्स भी थोड़े से एक आध पावर में डिफरेंस आएगा जो मैं आपको आगे बता दूंगा, काफी इंपॉर्टेंट है वो। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। किसी भी राज्य के जो Governor है वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं, किसी भी राज्य के कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं, संवैधानिक हेड होते हैं उस राज्य के Governor. ऐसा क्यों कहा जा रहा है? किस, क्योंकि किसी राज्य के अंदर अगर किसी बिल को पास करना है तो उस पर Governor के सिग्नेचर होना बहुत जरूरी है। Governor जब सिग्नेचर करेंगे उसके बाद ही वो बिल कानून बन पाएगा, वो जो बिल है वो एक्ट बन पाएगा। दूसरी और बहुत इंपॉर्टेंट बात, Governor जो है वो एक कनेक्शन की तरह काम करते हैं between the state and the centre. क्यों? क्योंकि Governor को अपॉइंट कौन करे, Governor को लेकर कौन आते हैं? प्रेसिडेंट लेकर आते हैं। तो कई बार ये भी कह दिया जाता है कि governor is the centre's representative या president's representative in the state. But अगर आप कानून की नजरों में बात करें, कानून की भाषा में बात करें, संविधान की भाषा में बात करें, तो Governor होते हैं is the constitutional head of the state, संवैधानिक हेड होते हैं ये किसी भी राज्य के। इसके बाद हम बात करेंगे ही functions as a vital link between the union government and the state government. जैसा कि अभी हमने बात करी है कि ये एक वाइटल लिंक की तरह, बहुत इंपॉर्टेंट लिंक की तरह काम करते हैं राज्य सरकारों के बीच में और केंद्र सरकारों के बीच में। मेजरली इनका काम क्या होता है कि अगर सेंटर के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग स्टेट्स काम नहीं कर रहे हैं या स्टेट्स संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन मशीनरी वहां पर फेल हो गई है, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग ये काम नहीं कर रहा है राज्य, तो यहाँ पर Governor टाइम टाइम पर राज्य सरकारों को सचेत करते हैं, उन्हें वार्निंग्स देते हैं और कई बार फिर वो रिपोर्ट बना के सेंटर में भी भेजते हैं। पश्चिम बंगाल का सबसे अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है। आपने देखा कि पश्चिम बंगाल सरकार, वहां पर जो Governor थे और सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है, उनके बीच में कितने इश्यूज चलते रहते थे, कई बार कई बयानबाजी भी की जाती थी। आपको ये चीज़ समझना होगा कि Governor जो है वो स्टेट को ये नहीं कह सकते कि वो स्टेट गवर्नमेंट के कंट्रोल में होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट की बात वो मानते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Governor जो है वो सेंट्रल के रिप्रेजेंटेटिव आप बोल सकते हैं और वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होते हैं राज्यों के। राज्यों के ऊपर नहीं होता है कि किस Governor को वहां पर लाना है, ये किसका काम होता है, ये सेंटर का काम होता है। इसलिए हमने जब इस पॉइंट को पढ़ा था कि governors are appointed by the centre, तो यहाँ पर ये हमारे देश का एक यूनिटरी फीचर था। यहाँ पर सेंट्रल ज्यादा स्ट्रांग बन रहा है क्योंकि Governor को लेकर कौन आ रहा है राज्यों के अंदर, वो सेंटर गवर्नमेंट ही लेकर आती है। तो ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है कि functions as a vital link between the union government and the state government.
यूनियन गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में एक वाइटल लिंक की तरह काम करते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद पार्ट सिक्स, पार्ट सिक्स के अंदर आर्टिकल 153 से लेकर आर्टिकल 167 तक डील की जाती है स्टेट एग्जीक्यूटिव्स की। स्टेट एग्जीक्यूटिव्स जो पार्ट है, स्टेट एग्जीक्यूटिव का पार्ट हमारे Governor भी होते हैं। तो आर्टिकल 153 काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, Governor को लेकर है। आर्टिकल 153 से लेकर आर्टिकल 167 तक गवर्नर्स के साथ डील की जाती है। संविधान के अकॉर्डिंग आप देखेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन में आप देखेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 153, 154, 155 से लेकर 167 तक Governor की यहाँ पर बात की गई है। Governor ही अकेले नहीं है, 167 तक अगर मैं बात करूँ तो स्टेट एग्जीक्यूटिव्स की भी बात की गई है, बट 153, 154 आप देखेंगे तो वहाँ पर Governor की बात की गई है। अब एक सवाल आता है कि क्या एक अकेला व्यक्ति, क्या एक अकेला व्यक्ति किसी दो राज्यों का Governor हो सकता है? क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात सही है। कोई अकेला पर्सन जो है वो दो या दो से अधिक राज्यों के Governor भी हो सकते हैं। सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1956 के द्वारा इस चीज़ की परमिशन दे दी गई है कि कोई अगर कोई पर्सन है तो वो एक, दो या दो से ज़्यादा राज्यों के भी Governor हो सकते हैं। इसके बाद उनके जो अलाउंसेस होते हैं वो उन राज्यों के प्रपोर्शन के अंदर दिए जाते हैं। हालांकि हमें उस बात पर नहीं जाना है। अभी अभी बात की जाए कि क्या ये किया जा सकता है। हाँ, ये किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? क्योंकि सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1956 के थ्रू ये परमिशन दे दी गई है कि एक जो व्यक्ति है वो दो या दो से ज़्यादा राज्यों के Governor भी हो सकते हैं। ऐसा हुआ है, कई बार होता भी है। अगर करंट में ऐसा कोई सिनेरियो है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा एक दूसरा सवाल यहाँ पर यह है कि भारत के अंदर पहली महिला Governor कौन थी? हालांकि पिक्चर यहाँ पर लगा हुआ है, किस राज्य की थी वो भी बताइएगा। आपने बात करी इस बारे में, कई बार बात करी कि भारत के अंदर पहली महिला Governor कौन थी। इस बार क्वालिफिकेशंस क्या होना चाहिए? पहली बात, there is no education qualification for the post of the governor. Governor की पोस्ट के लिए कोई भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन तो है ही नहीं कि इतने पढ़े लिखे होना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं। ऑलरेडी हम इस बारे में बात कर चुके हैं। सबसे पहली जो क्वालिफिकेशन होती है वो होती है he should be an Indian citizen. सबसे पहले उन्हें भारत का नागरिक होना जरूरी है। याद रखिएगा, भारत का नागरिक का मतलब ये नहीं होता है कि भारत में पैदा ही हुए हों। भारत के नागरिक का मतलब ये होता है कि भारत में भले ही जन्म नहीं लिया है पर इस समय पर वो भारत के नागरिक है। तो ये पहली इसमें क्वालिफिकेशन होती है। दूसरी अगर बात की जाए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और एग्जामिनेशंस के अंदर पूछी भी जाती है कि जो एज है वो कम से कम 35 साल होनी चाहिए। जो भी व्यक्ति है वो 35 साल या 35 साल से ज़्यादा उम्र का होगा तो ही उसे राष्ट्रपति जी के द्वारा Governor अपॉइंट किया जा सकता है। अब इसके बाद आती है सबसे इंपॉर्टेंट, इसके बारे में अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो बड़ी इंटरेस्टिंग भी है। यहाँ पर लिखा है कि he should be an outsider who does not reside in the state where he will be appointed.
उस राज्य के नागरिक वो नहीं होने चाहिए जिस राज्य के अंदर उन्हें एज ए Governor अपॉइंट किया जा रहा है। ये पॉइंट यहाँ पर लिखा है, मुझे आप इसका रीजन बताइएगा, इसका रीजन क्या, ऐसा क्यों किया जा रहा है कि he should be an outsider, एक आउटसाइडर वो होना चाहिए, वो does not reside in the state, वो उस राज्य के अंदर नहीं रहते हो, ये चीज देखी जा रही है, वो एक आउटसाइडर होने चाहिए। ऐसा क्यों किया जाता है, इसका रीजन मुझे बताइएगा। और ये काफी इंटरेस्टिंग चीज है और काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है, और कई एग्जामिनेशंस के अंदर, वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर इस पॉइंट को कई बार पूछा भी गया। इसके बाद when appointing the governor of a state the president must consult with the state chief minister. जब भी अपॉइंट किया जा रहा है Governor को, जो प्रेसिडेंट है उन्हें चीफ मिनिस्टर जिस भी राज्य के अंदर अपॉइंट किया जा रहा है उस राज्य के चीफ मिनिस्टर से उन्हें कंसल्ट करना चाहिए। बट याद रखिएगा, सिर्फ कंसल्ट करने की बात की जा रही है यहाँ पर, ऐसा नहीं कि चीफ मिनिस्टर अगर रेडी नहीं है तो Governor को अपॉइंट नहीं किया जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ये पूरा का पूरा चीज जो है वो प्रेसिडेंट के ऊपर होती है, जिन्हें वो अपॉइंट करना चाहे अपॉइंट कर सकते हैं। बट हाँ, एक चीज है कि कंसल्ट करना चाहिए, जो राज्य के मुख्यमंत्री है उनसे कंसल्ट करना चाहिए, because उसी राज्य के उन्हें Governor बनाया जा रहा है। बट यहाँ पर परमिशन की बात नहीं कही गई है कहीं भी, तो इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। इसके बाद The president has the authority to transfer a governor from one state to another for the remainder of his tenure. Governor can serve over his 5-year term until the next appointment is made. Simple सी बात है कि किसके पास अधिकार है, प्रेसिडेंट के पास ये अधिकार होता है कि वो गवर्नर्स को ट्रांसफर कर सके, कि एक राज्य से दूसरे राज्य में ट्रांसफर किया जा रहा है, एक राज्य में उनका काम कंप्लीट हो गया तो दूसरे राज्य में उन्हें ट्रांसफर किया जा रहा है। ये अथॉरिटी किसके पास होती है? ये अथॉरिटी यहाँ पर होती है प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट के प्रेसिडेंट के वारंट और सील के अंडर ही Governor को अपॉइंट किया जाता है। प्रेसिडेंट जो है वो सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर Governor को अपॉइंट करते हैं, ये बात भी कई बार कही जाती है। और जो Governor है वो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड भी होते हैं। तो याद रखिएगा, प्रेसिडेंट एक बड़ा इंपॉर्टेंट मेजर रोल प्ले करते हैं पूरी Governor की पोस्ट के अंदर, चाहे अपॉइंटमेंट की बात हो, चाहे फिर उनकी रीशफलिंग की बात हो, चाहे ट्रांसफर की बात हो, प्रेसिडेंट के पास एक सोलो अथॉरिटी यहां पर हमेशा रहेगी। ओके, क्लियर है? I hope आपको समझ में आया होगा। आगे बात की जाए तो conditions of the office of governor. देखिए यहां पर नॉर्मल कंडीशंस की बात की जा रही है कि कोई व्यक्ति किन किन कंडीशंस को फुलफिल करता है तभी वो Governor के तौर पर अपॉइंट किया जा सकता है। और इन्हें अपॉइंट कौन कर रहे हैं? देश के राष्ट्रपति इन्हें एज ए Governor अपॉइंट कर रहे हैं। पहली कंडीशन जो काफी इंपॉर्टेंट है और कई सारी पोस्ट के लिए होती है वो ये है कि जो भी व्यक्ति Governor के पद के लिए अपॉइंट किया जा रहा है वो किसी भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट को होल्ड नहीं कर सकता है, किसी भी लाभ के पद को होल्ड नहीं कर सकता है। बेसिकली हम यहाँ पर किसी पब्लिक पोस्ट की बात कर रहे हैं जहां पर रहते हुए वो किसी दूसरे को लाभ पहुंचा सके, तो किसी भी ऐसे लाभ के पद को वो व्यक्ति होल्ड नहीं कर सकता है जो कि एज अ Governor अपॉइंट किया जा रहा है। दूसरा, he should not be a member of the house of parliament और एनी State Legislature. काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा।
इस पॉइंट को कई एग्जाम्स में पूछा भी गया है कि जो भी व्यक्ति एज ए Governor अपॉइंट किया जा रहा है, ना तो वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो सकता है, मतलब ना तो वो राज्यसभा का मेंबर हो सकता है, ना ही वो लोकसभा का मेंबर हो सकता है, ना ही वो State Legislature का मेंबर हो सकता है। मतलब ना ही वो लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर हो सकते हैं, ना ही कोई एमएलए हो सकता है और ना ही कोई स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल का मेंबर हो सकता है। अगर इनमें से किसी पोस्ट को वो होल्ड करते भी हैं तो याद रखिएगा उन्हें इन पोस्ट को छोड़ना पड़ेगा। इन पोस्ट को छोड़ने के बाद ये अपनी सीट्स को वेकेंट करने के बाद ही वो एज ए Governor अपॉइंट किए जा सकते हैं। मतलब कोई ये व्यक्ति ये नहीं किया जा सकता कि वो एमएलए भी है और वो Governor भी है, या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी एक ही व्यक्ति है और Governor भी उसी स्टेट का या किसी दूसरे स्टेट का वही है, ये नहीं किया जा सकता है। इसके बाद he is initiated to such allowance, emoluments and privileges as parliament determined. उनके जो अलाउंसेस होते हैं, जो सैलरी होती है, प्रिविलेजेस होते हैं, वो पार्लियामेंट डिसाइड करती है। ये पॉइंट याद रखिएगा, काफी आसान पॉइंट है, सिंपल सी बात है। कौन डिसाइड करेगा? पार्लियामेंट यहाँ पर डिसाइड करेगी। इसके बाद during his tenure of office his emoluments and allowances can not be reduce. ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है कि जब तक वो अपने पद पर बने हुए हैं, जब तक वो अपनी पोस्ट को होल्ड करके रखे हुए हैं, जब तक वो अपने पद पर बने हुए हैं, उनके अलाउंसेस को, उनकी सैलरीज को कम नहीं किया जा सकता है। ना ही राज्य सरकार कम कर सकती है, ना ही केंद्र सरकार कम कर सकती है। जो भी उनको अलाउंसेस दिए जा रहे हैं, जो भी चीज़ें उनको दी जा रही हैं, जो भी सैलरी उनको दी जा रही है, उनको रिड्यूस नहीं किया जा सकता है, किसी भी कंडीशन में नहीं किया जा सकता है। इसके बाद if he is appointed as the Governor of two or more states, अगर उन्हें दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स का Governor अपॉइंट किया गया है, जो कि किया जा सकता है, जैसा कि हमने देखा कि सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के अकॉर्डिंग ये चीज़ कर दी गई थी कि कोई अकेला व्यक्ति, कोई अकेला सिंगल पर्सन जो है वो दो से या दो से ज़्यादा स्टेट्स के Governor के रूप में अपॉइंट किया जा सकता है। तो अगर ऐसे उन्हें अपॉइंट किया गया है, the Governor allowance and emoluments are divided among the states in proportion specified by the president. याद रखिएगा, तो उनकी जो सैलरी होगी, अगर दो राज्यों के Governor है, तीन राज्यों के Governor है, तो उनको अलाउंसेस कैसे मिलेंगे, उनको सैलरी कैसे मिलेगी और कौन सा राज्य कितना परसेंट शेयर देगा, ये डिसाइड कौन करता है? ये प्रेसिडेंट डिसाइड करते हैं। याद रखिएगा, प्रेसिडेंट का रोल काफी इंपॉर्टेंट होता है। ये पॉइंट पूछा गया है कई एग्जाम्स में, कई बिगर एग्जामिनेशंस के अंदर, यूपीएससी की एग्जाम्स में पूछा गया है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा और काफी इंपॉर्टेंट भी है। अगले पॉइंट की ओर हम बढ़ते हैं, रिमूवल ऑफ गवर्नमेंट। गवर्नमेंट को, सॉरी, Governor को कैसे रिमूव किया जा सकता है? देखिए, Governor को अपॉइंट कौन कर रहे हैं? ऑब्वियसली Governor को अपॉइंट करते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति। तो यहाँ पर रिमूवल को लेकर भी जो सारा का सारा पावर है वो हमारे देश के राष्ट्रपति के पास ही है। तो पहले पढ़ लेते हैं। The grounds for the Governor's removal by the president are not specified in the constitution. पहली बात, Governor को रिमूव कौन कर सकते हैं? प्रेसिडेंट कर सकते हैं। और किन ग्राउंड्स पे किया जा सकता है? ऐसा कोई भी ग्राउंड संविधान में स्पेसिफाई करके नहीं लिखा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जैसे राष्ट्रपति के लिए ग्राउंड डिफाइन है कि अगर उन्होंने संविधान का उल्लंघन किया है, if he violates the constitution, तो उनके रिमूव किया जा सकता है, इंपीचमेंट का प्रोसेस स्टार्ट किया जा सकता है, उन्हें हटाया जा सकता है। बट Governor को लेकर ऐसा कुछ नहीं लिखा है, ठीक है। प्रेसिडेंट रिमूव कर सकते हैं Governor को किसी भी समय पर, ग्राउंड्स स्पेसिफाई नहीं है, ना ही ग्राउंड्स स्पेसिफाई करने होते हैं। सोलो पावर प्रेसिडेंट के पास होता है। इसके बाद the governor's office has no fixed term and no security of tenure because the president can remove him at any time. किसी भी टाइम रिमूव कर सकते हैं, कोई भी सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर उनके पास नहीं होती है कि पाँच साल से पहले नहीं निकाल सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर नहीं है। प्रेसिडेंट के ऊपर है, प्रेसिडेंट को अगर लगता है कि अब ये अपने कर्तव्यों का निर्वाह ठीक तरीके से नहीं कर सकते हैं या अपने कर्तव्यों का निर्वाह ठीक तरीके से नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे किसी भी टाइम के ऊपर प्रेसिडेंट उन्हें के पद से हटा सकते हैं। याद रखिए, प्रेसिडेंट का पावर सुप्रीम है Governor के केस में। आगे, after submitting his resignation letter to the president, the governor can resign from his office. अब ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है कि Governor को अगर रेजिग्नेशन लेटर देना हो तो वो किन्हें देंगे? ऑब्वियसली प्रेसिडेंट ने ही उन्हें अपॉइंट किया है, तो प्रेसिडेंट को ही Governor अपना रेजिग्नेशन लेटर देते हैं कि उन्हें रिजाइन करना है। रेजिग्नेशन लेटर किसी भी रीजन से दिया जा सकता है, हो सकता है हेल्थ ग्राउंड्स पे दिया जाए या कोई भी दूसरे ग्राउंड्स हो सकते हैं, बट Governor अगर अपना रेजिग्नेशन देते हैं तो अपना रेजिग्नेशन वो किन्हें देंगे? अपना रेजिग्नेशन Governor देते हैं प्रेसिडेंट को। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे नोट कर लीजिएगा। इसके बाद प्रेसिडेंट के पास कुछ पावर्स होते थे, जैसा कि हमने समनिंग का पावर देखा था पार्लियामेंट के अंदर, उसी तरीके से हमारे यहाँ पर जो Governor होते हैं राज्यों के अंदर, उनके पास भी कुछ पावर होता है। जैसे आर्टिकल 163 की बात की जाए, there shall be a council of minister lead by the chief minister to assist and advise the governor in the exercise of his powers except when he is compelled to execute his functions at his direction. काफी इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 163 क्या कहता है, there shall be a council of minister lead by the chief minister. जैसे कि हमने सेंटर में देखा था कि सेंट्रल की एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती थी, उसी तरीके से आर्टिकल 163 साफ साफ ये कह देता है कि there shall be a council of minister lead by the chief minister की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी और उस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के हेड कौन होंगे? चीफ मिनिस्टर होंगे। स्टेट की यहाँ पर बात की जा रही है, आप इसे स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर भी बोल सकते हैं। To assist and advise the governor, और वो किसे एडवाइस करेंगे, किसे असिस्ट करेंगे? Governor को एडवाइस करते हैं। जैसे हमारे सेंट्रल में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स प्रेसिडेंट को एडवाइस करती है, उसी तरीके से स्टेट के अंदर, राज्यों के अंदर जो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है वो Governor को एडवाइस करती है। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, इसके बाद लिखा है in the exercise of his powers except when is compelled to execute his function at his discretion. देखिए यहाँ पर एग्जैक्टली चीज़ें थोड़ी सी अलग होती है, मजबूर नहीं किया जा सकता है कि Governor को यही करना होगा ना, ये नहीं किया जा सकता है। समटाइम्स Governor अपने कंसर्न से काम करते हैं, बहुत सारे राज्यों के अंदर ही हुआ है। मैं स्पेसिफिकली बार बार वेस्ट बंगाल का एग्जाम्पल इसलिए देता हूँ because it is the best example. जब भी आप किसी आर्टिकल को पढ़ते हैं, इसमें क्या लिखा है, जब आप इसको समझने की कोशिश करेंगे तो किसी लाइव एग्जाम्पल के थ्रू जब आप समझते हैं ना तो चीज़ें काफ़ी आसान हो जाती है। तो जब भी Governor को आप पढ़ें और स्टेट को लेकर उनके रिलेशन की बात की जाए कि वो क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, West Bengal is the great example, आप उसका एग्जाम्पल को ले सकते हैं। इसके बाद next article 164, the council of minister is collectively responsible to the state legislative assembly. बिल्कुल सही बात है, जिस तरीके से हमने देखा था कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हमारी सेंट्रल के अंदर थी, it is collectively responsible to the Lok Sabha. यहां पर क्या हो जाएगा, आर्टिकल 164 ये कहता है कि the state council of minister is collectively responsible to the state legislative assembly. Note कर लीजिएगा, ये पूछा गया है कि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है राज्यों की, वो लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। ऑब्वियसली लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए रिस्पॉन्सिबल ही होती है बिकॉज लेजिस्लेटिव असेंबली में इलेक्शंस डायरेक्टली होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये पूछा भी गया है। के बाद this provision is to this provision is the cornerstone of the state parliamentary system of the governance. Okay, ये काफी इंपॉर्टेंट है कि स्टेट पार्लियामेंट्री सिस्टम का एक काइंड ऑफ ए माइलस्टोन, एक काफी इंपॉर्टेंट फीचर है कि जिस तरीके से सेंटर के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, जो लोकसभा होती है, वो सीधा के सीधा क्या काम कर रही है, डायरेक्टली लोगों के लिए बिल्स बना रही है, पॉलिसीज बना रही है, थोड़ी सी स्ट्रांग होती है। उसी तरीके से राज्यों के अंदर स्टेट असेंबली भी उतनी ही स्ट्रांग होती है। इसीलिए सेंट्रल के अंदर council of ministers directly responsible to the Lok Sabha, और यहाँ पर राज्यों के अंदर जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है स्टेट की, वो डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल होती है किसके लिए, स्टेट असेंबलीज के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे कुछ पॉइंट्स हम देख लेते हैं। Powers of the governor, governor के पास कुछ इंपॉर्टेंट पावर्स हैं, एक एक पावर को हम समझते हैं, काफी इंपॉर्टेंट पावर है। चलिए एक एक पावर को हम समझते हैं। पहले पावर की बात की जाए, the governor takes all executive decision on the behalf of the state government. Governor जो है वो सारे के सारे एग्जीक्यूटिव डिसीजन लेता है on the behalf of the state government. याद रखिएगा, राज्य सरकारों के तौर पर जितने भी एग्जीक्यूटिव डिसीजन लेने का पावर होता है वो किसके पास होता है, वो Governor का ही होता है। आप देखेंगे कि राज्य सरकार जब भी कोई डिसीजन लेती है, नीचे सिग्नेचर किसके होते हैं, Governor के ही होते हैं। दैट्स वाई ये पावर काफी इंपॉर्टेंट है और Governor की जो एग्जैक्टली वैल्यू है स्टेट के अंदर ही उसको पूरा का पूरा डिप्लेक्ट करता है। Next, the governor appoints the chief minister and other cabinet members. काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट इसे नोट कर लीजिएगा। वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर ये पॉइंट पूछा भी गया है कि Governor किन किन को अपॉइंट करते हैं या चीफ मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है। तो याद रखिएगा, चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करने का काम Governor करते हैं और जो दूसरे कैबिनेट मिनिस्टर्स होते हैं चीफ मिनिस्टर की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में, स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में, उन्हें अपॉइंट करने का काम भी कौन करते हैं? Governor नहीं करते हैं। बट याद रखिएगा कि कौन सा मिनिस्टर को क्या पद देना है, किसका क्या पद होगा, इसका डिसीजन कौन लेगा, इसका डिसीजन यहाँ पर लेते हैं उस राज्य के मुख्यमंत्री। उसी तरीके से सेम जैसे प्राइम मिनिस्टर वहां पर थे और राज्यों के अंदर कौन होते हैं? हमारे मुख्यमंत्री होते हैं। इसके बाद he appoints the state advocate general and determines its his tenure and condition of service. State advocate general को अपॉइंट करने का पावर भी किसके पास है? हमारे देश के अंदर यहाँ पर राज्यों के राज्यपाल के पास है। जैसे कि अटॉर्नी जनरल को अपॉइंट करने का पावर किसके पास होता है? प्रेसिडेंट के पास होता है। उसी तरीके से हर राज्य के अंदर राज्यों के एक स्टेट एडवोकेट जनरल होते हैं, जिनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। आगे जब कहीं पोस्ट के बारे में हम पढ़ेंगे तो वहां पर ये भी पढ़ेंगे। तो इन्हें अपॉइंट करने का जो पावर है, जो अंतिम अधिकार है, वो किसके पास है? वो Governor के पास है। इसके अलावा he has the authority to recommend to the president the declaration of a state of constitutional emergency. देखिए काफी इंपॉर्टेंट है, स्टेट इमरजेंसी की बात की जा रही है, कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी की बात की जा रही है, आर्टिकल 356 की बात यहाँ पर की जा रही है कि अगर राज्य के अंदर, एग्जाम्पल के थ्रू हम बात करते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू चीजें काफी आसानी से समझ में आ जाती है। मान लीजिए कि कोई स्टेट है और स्टेट के हेड यहाँ पर है Governor और यहाँ पर है हमारा सेंट्रल। अब याद रखिए अगर स्टेट के अंदर संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं हो रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो गई है, अराजकता छा गई है या कोई इशू आ रहा है, सरकार संविधान के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है, तो यहाँ पर Governor डायरेक्टली मैसेज देते हैं सेंटर में, मतलब प्रेसिडेंट को डायरेक्टली मैसेज दे सकते हैं कि राज्य के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है वो फेल हो गई है और यहाँ पर नौबत आ गई है, संविधान का ये लोग उल्लंघन कर रहे हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी यहाँ पर फेल हो गई है, कुछ इश्यूज आ गए, तो यहाँ पर स्टेट इमरजेंसी लगाने की जरूरत पड़ गई है, जो कि बात करते हैं आर्टिकल 356 के अंदर। तो यहाँ पर बेसिकली ये चीजें होती है इमरजेंसी में, हम काफी और इस चीज को डिटेल में जानेंगे, बट Governor इसी बात पर नजर बनाए रखते हैं कहीं राज्यों के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी है वो फेल तो नहीं हो गई है, संविधान के अकॉर्डिंग राज्य काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, यही वो चेक करते हैं। इसके बाद the governor appoints the state election commissioner. State election commissioner को अपॉइंट कौन करते हैं? Governor अपॉइंट करते हैं। नोट कर लीजिएगा, ये भी कई बार पूछा गया है कि who appoints the state election commissioner. So the state election commissioner are या is appointed by the governor. काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद he appoints the chairman of the state public service commission as well as the members of the commission. State public service commission के चेयरमैन को अपॉइंट भी कौन करेगा? हर राज्यों के अंदर स्टेट पब्लिक कमीशन होता है, याद रखिएगा हर राज्य में तो नहीं है बट हाँ मोस्ट ऑफ द स्टेट्स के अंदर होता है। तो वहां पर जो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स होते हैं, उसके जो चेयरमैन होते हैं, उन्हें अपॉइंट करने का काम उन राज्यों के Governor करते हैं। They can however only be dismissed by the president not by the governor. हालांकि ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है कि अगर उन्हें डिसमिस करना है तो वो काम सिर्फ प्रेसिडेंट ही कर सकते हैं। हालांकि अपॉइंट करने का काम कौन करेंगे? Governor करेंगे। पर अगर डिसमिस करना है तो डिसमिस कौन कर सकते हैं? केवल और केवल प्रेसिडेंट ही कर सकते हैं। इसके बाद ही serve as a council chancellor of the state universities and appoints vice chancellor. जितने भी राज्यों के Governor होते हैं वो उस राज्य की यूनिवर्सिटी के अंदर बेसिकली चांसलर के तौर पर काम करते हैं और जो वाइस चांसलर है उन्हें अपॉइंट भी कौन करते हैं? Governor ही करते हैं। तो ये Governor के एग्जीक्यूटिव पावर्स थे और इन पावर्स के थ्रू कोई ना कोई क्वेश्चन आपसे बन सकता है, तो एक बार आप देख लीजिएगा। मैं अगेन बोल रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है कि बिल्कुल एग्जैक्टली पढ़ना ही ज़रूरी है, बहुत डीपली हम पढ़े नहीं, बट एक ओवरव्यू लेना ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से पूछे जा सकते हैं। देखिए छोड़ना तो कुछ भी नहीं है, जितना हो सके उतना हमको पढ़कर आना है ताकि कैसा भी क्वेश्चन आए हम उसे अटेम्प्ट कर सकें। लेजिस्लेचर पावर्स की बात की जाए अगर Governor के, तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट पावर होता है ही कैन समन और prorogue the state legislature. State legislature को समन करने का अधिकार भी किसके पास है? Governor के पास है। और प्रोरोग मतलब समाप्त करने का अधिकार भी किसी सेशन को किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ Governor के पास ही होता है। जैसा कि हमने सेंट्रल के अंदर देखा था कि किसी भी सेशन को अगर बुलाना है, तीनों सेशंस में से किसी भी सेशन को अगर समन करना है दोनों हाउसेस को, तो समन करने का अधिकार किसके पास होता था? प्रेसिडेंट के पास होता था। उसी तरीके से राज्यों के अंदर जो समन करने का अधिकार होता है, किसी भी सेशन को अगर बुलाना है, स्टार्ट करना है, समन करना है, दोनों हाउसेस को बुलाना है, अगर किसी राज्य में केवल सिंगल हाउस ही है तो उससे भी बुलाना है, तो इसका अधिकार किसके पास होता है? सिर्फ और सिर्फ Governor के पास ही होता है। और सेशन को समाप्त करने का पावर भी Governor के पास ही है स्टेट के अंदर। The governor presents to the the governor presents to the state legislature the reports of the state finance commission, the state public service commission and the comptroller and auditor general. काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। State Legislature के अंदर गवर्नर्स कुछ रिपोर्ट्स को प्रेजेंट करते हैं, जैसे कि स्टेट फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट, स्टेट पब्लिक सर्विस की सर्विस कमीशन की रिपोर्ट और सीएजी की रिपोर्ट को। देखिए रिपोर्ट्स डायरेक्टली State Legislature के पास नहीं जाती है, ये जितने भी कमीशंस हैं, सीएजी हैं, ये सबसे पहले अपनी रिपोर्ट Governor के पास भेजते हैं, उसके बाद Governor इन रिपोर्ट्स को State Legislature के अंदर रखते हैं। ये पॉइंट याद रखिएगा, बहुत बार पूछा गया है। इसके बाद ही appoints one six members in the state legislative council. इसके बारे में हमने देखा भी था, डिटेल में जाना था कि जो वन सिक्स मेंबर्स होते हैं उन्हें नॉमिनेट करने का काम कौन करता है, यहाँ पर Governor ही करते हैं और उन्हें अपॉइंट कर लेते हैं। इसके बाद the governor has the authority to address the state legislature at the start of its first session. जैसे State Legislature के अंदर स्टेट असेंबली की अगर मैं पर्टिकुलरली बात करूं, वहां पर जैसे ही फर्स्ट सेशन स्टार्ट होता है तो पहले सेशन को संबोधित Governor करते हैं, as well as first session of the each year. हर साल भी पहले सेशन को यही संबोधित करते हैं।
हैं। इसके बाद governor address both houses of the state legislature in the joint session. Joint session जब भी होता है दोनों हाउसेस का, तो दोनों हाउसेस को एड्रेस भी कौन करेंगे यहाँ पर? Governor ही करेंगे। तो कुछ इंपॉर्टेंट पावर्स हैं। इसके बाद हम बात करते हैं when the state legislature is not in session, the governor has the authority to issue ordinance. जैसे कि हमने देखा था कि पार्लियामेंट के अंदर प्रेसिडेंट के पास ऑर्डिनेंस इशू करने का पावर था, उसी तरीके से यहां पर आर्टिकल 213 के अकॉर्डिंग Governor के पास भी ऑर्डिनेंस इशू करने का पावर होता है जब कोई एक हाउस या दोनों ही हाउस सेशन में ना हो और कोई अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर हो जिसके ऊपर कोई डिसीजन लेना हो, तो ऑर्डिनेंस पास करके डिसीजन लिया जा सकता है। जो वैलिडिटी होगी ऑर्डिनेंस की यहां पर लिखा हुआ है, तो ऑर्डिनेंस को छह हफ्तों के अंदर पास होना फिर जरूरी होता है। ये पॉइंट याद रखिएगा। The governor has the authority to revoke the ordinance at any moment. किसी भी मोमेंट के ऊपर वो इस ऑर्डिनेंस को रिमूव भी कर सकते हैं, रिवोक भी कर सकते हैं। ये अथॉरिटी, ये पावर भी हमारे देश में, हमारे राज्यों के अंदर Governor को दिया गया है। इसके बाद financial powers, the governor is in charge of the state contingency fund. Article 267 के अंतर्गत हमने देखा था कि हमारा सेंट्रल के अंदर एक कंटिजेंसी फंड होता है, उसी तरीके से राज्यों का भी एक इमरजेंसी फंड होता है। राज्यों के इमरजेंसी फंड के जो इंचार्ज होते हैं वो कौन होते हैं? Governor होते हैं। The governor appoints the state finance commission for a five year term. पांच साल के लिए Governor स्टेट फाइनेंस कमीशन को अपॉइंट भी करते हैं। याद रखिएगा स्टेट फाइनेंस कमीशन काफी इंपॉर्टेंट है, कमीशन के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। तो स्टेट फाइनेंस कमीशन को अपॉइंट भी कौन करते हैं यहाँ पर? Governor ही करते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। Judicial powers of governors. Governor के पास क्या क्या जुडिशियल पावर है? The president consult the governor before appointing the chief justice and जजेस of the relevant state high court. किसी भी स्टेट के हाई कोर्ट के अंदर अगर उस स्टेट के chief justice of high court को अपॉइंट करना है या जजेस को अपॉइंट करना है तो प्रेसिडेंट जो है वो Governor का एक कंसल्ट लेते हैं, कंसर्न कर रहे हैं, याद रखिएगा परमिशन नहीं ली जा रही है, कंसल्ट किया जाता है। इसके बाद अगर बात की जाए कि क्या Governor, एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या Governor किसी की फांसी की सजा को माफ कर सकते हैं, किसी को पूरी तरीके से क्षमादान दे सकते हैं? तो एक काफी इंपॉर्टेंट केस था state of Haryana versus Rajkumar at the rate Bittu, अभी का केस है जहां पर जस्टिस हेमंत गुप्ता जी और जस्टिस ए एस बोपन्ना जी थे और इस केस में डिसीजन दिया गया कि हाँ Governor जो है वो किसी की सजा को, फांसी की सजा को भी माफ कर सकते हैं। तो जो पार्डनिंग पावर है Governor का, जो प्रेसिडेंट के पास पावर है वो तो है ही, इसके अलावा भी जो एक इंपॉर्टेंट पावर था कि क्या किसी की फांसी की सजा को माफ कर सकते हैं, क्या किसी को क्षमादान दे सकते हैं, तो हाँ Governor दे सकते हैं। इस केस के बाद ये चीज कही गई थी। तो ये कुछ पॉइंट्स थे आपको याद रखना है। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा पावर्स है जो कि discretionary powers of governor. A law passed by the state legislative assembly may be reserved for the president assent by the governor. देखिए ये आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। मान लीजिए एग्जाम्पल की हम बात करते हैं, कोई बिल था, वो बिल State Legislature से पास हो गया, पहले स्टेट असेंबली से पास हो गया, इसके बाद स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से पास हो गया है। अब जाता है Governor के पास सिग्नेचर के लिए। Governor चाहे तो उनके पास एक पावर है, आर्टिकल 200 उनको ये पावर देता है कि जो बिल उनके पास सिग्नेचर के लिए आया है वो प्रेसिडेंट के पास इसे पहुंचा सकते हैं उनके कंसर्न के लिए कि प्रेसिडेंट इसको देखें, प्रेसिडेंट इस पे जवाब दें, प्रेसिडेंट इसको चेक करे कि क्या इसे पास करना चाहिए नहीं करना चाहिए। ये पावर आर्टिकल 200 देता है Governor को और इसी पे क्वेश्चन कई बार पूछे गए। इसके बाद when no political party has a cleared majority in the state legislature, he has the authority to nominate anyone as a chief minister. इसका यूज महाराष्ट्र के अंदर किया गया था, काफी पहले की बात है, जब किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पास मेजोरिटी है ही नहीं। देखिए अगर मेजोरिटी है तो ऑब्वियसली वो पॉलिटिकल पार्टी Governor के पास जाएगी और उसे एज अ पार्टी चुन लिया जाएगा। बट अगर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के पास मेजोरिटी है ही नहीं, all all political parties are in the minority, तो ऐसी कंडीशन के अंदर Governor के पास एक पावर होता है कि वो जिसे चाहें उसे नॉमिनेट कर सकते हैं as a chief minister. But ये कुछ ही समय के लिए होता है। नॉर्मली इन बिटवीन क्या होगा, कोई पॉलिटिकल पार्टी अपना सपोर्ट गेन कर लेती है, वो मेजोरिटी के अंदर आ जाती है और सरकार बना लेती है। बट यहाँ पर जो पावर है इस तरीके का कि जब भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी मेजोरिटी में नहीं है, सभी माइनॉरिटी के अंदर है, तो चीफ मिनिस्टर को अपॉइंट करने का जो पावर है, नॉमिनेट करने का जो पावर है, वो Governor के पास होता है। He can seek information from the chief minister और state administrative and legislative concern. बिल्कुल सही बात है, वो चीफ मिनिस्टर से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि राज्य में क्या चल रहा है, किस तरीके के कानून बनाए जा रहे हैं, राज्य के अंदर जो व्यवस्था है वो कैसी चल रही है, संविधान के अकॉर्डिंग चल रही है कि नहीं चल रही है, सारी रिपोर्ट्स वो मंगवा सकते हैं, सारी इंफॉर्मेशन वो ले सकते हैं। इसके बाद the governor has the authority to remove the council of ministers when it can not prove the confidence in the state legislative assembly. Same उसी तरीके से अगर State Legislative असेंबली के अंदर कोई पॉलिटिकल पार्टी अपना कॉन्फिडेंस प्रूव नहीं कर पाई, कॉन्फिडेंस वो प्रूव नहीं कर पाई कि उनके पास मेजॉरिटी है, तो वो उन्हें रिमूव कर देंगे। याद रखिएगा, फिर वही बात, जिस पार्टी के पास मेजॉरिटी है सरकार उसी की होती है। नेक्स्ट आगे हम बात करते हैं। अब देखिए राज्यों के अंदर तो Governor होते हैं, बट जब हम बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज की, केंद्र शासित प्रदेश की, तो वहां पर होते हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर्स। अब इसको लेकर बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जैसे लेफ्टिनेंट Governor को अपॉइंट कौन करता है? लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट को Governor को अपॉइंट करते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति। सेम पॉइंट है, याद रखिएगा, बहुत ज्यादा कंफ्यूज इसमें नहीं होना है क्योंकि बहुत ज्यादा क्वेश्चन इससे नहीं पूछे जाएंगे। A union territory in India is administrated by a lieutenant governor. जो यूटीज होती हैं वहां पर जो प्रेसिडेंट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो कौन होते हैं? वो लेफ्टिनेंट Governor होते हैं। The function, powers and duties of the lieutenant governor are defined under the article 239, 239 AA of the Indian Constitution. इन दो आर्टिकल्स के अंदर एक आर्टिकल आपको याद रखना है, सिर्फ आर्टिकल 239, इसके अंदर पर्टिकुलरली लेफ्टिनेंट Governor के पावर फंक्शंस के बारे में बात की गई है। तो ये हमारा पूरा लेक्चर था जिसमें हमने State Legislature और गवर्नर्स के बारे में पढ़ा है।
I hope चीजें आपको क्लियर हुई होगी। आसान लेक्चर था, छोटा सा लेक्चर था, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को सिर्फ आपको याद रखना है जिन पर आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और क्वेश्चंस बन सकते हैं। चलिए मैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपसे मिलता हूं, आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।